नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Agrimentors पर। अभी आज हम मिलाते हैं आपको Agrimentors के कुछ सितारों के साथ। जी हां दोस्तों, आपको पता होगा PhD Entrance Rajasthan के अंदर एग्रीकल्चर का रिजल्ट आया था और उसमें कुछ स्टूडेंट ने बाकमाल प्रदर्शन किया है। जी हां दोस्तों, सबसे पहले आपको मिलवाते हैं राजेंद्र चौधरी से, जिन्होंने एग्रोनॉमी में फर्स्ट रैंक हासिल किया है पीएचडी एंट्रेंस में, और अपनी इस कामयाबी का श्रेय की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली इनको जाता है, जिन्होंने Hard Work किया, जिन्होंने मेहनत की और इस मुकाम को हासिल किया। उसके बाद में सेकंड यहां पर हम लोग मिलते हैं सोइल साइंस में, जो आपके अनरिजर्व कैटेगरी के साथ आकाश कुमार सैनी ने थर्ड रैंक हासिल किया है। फर्स्ट और सेकंड नहीं हासिल कर पाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि थर्ड भी अपने आप में एक बहुत बड़ी कामयाबी है। इस मुकाम तक पहुंचना भी आसान नहीं होता, लेकिन आगे और प्रयास करेंगे तो और अच्छे अच्छे मुकाम को हासिल किया जा सकता है। लेकिन उस यूनिवर्सिटी में पहुंचना जरूरी था जहां पर इनका सपना था, तो ये थर्ड रैंक के साथ भी पहुंच गए हैं। उसके बाद में मिलते हैं देवश्रुति राठौड़ से, जिन्होंने अनरिजर्व फीमेल कैटेगरी के साथ थर्ड रैंक को हासिल किया है। अगेन अगर हम बात करें तो इनकी भी मेहनत अपने आप में काबिले तारीफ है। और उसके बाद में हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट आपके दो छात्र जो कि एक ही रैंक सिक्स्थ रैंक पर हैं, अका रमेश यादव और मुकेश कुमार यादव। इन दोनों का ही सिक्स्थ रैंक है, इन दोनों ने ही सिक्स्थ रैंक को हासिल किया और आज ये जो है अपने मुकाम में, अपने गोल में कामयाब हो पाए हैं और वहां तक पहुंच पाए हैं। देखो दोस्तों, इनकी मेहनत की बात करें, इनके Hard Work की बात करें तो बहुत ज्यादा रहा है और इसकी बदौलत है कि इन लोगों ने इस मुकाम को हासिल किया। बिना मेहनत करने वालों को केवल उतना ही मिल जाता है जो कि ये मेहनत करने वाले छोड़ देते हैं। तो आप सोच सकते हो कि मेहनत करने वाले कभी छोड़ेंगे क्या? नहीं, कभी भी नहीं छोड़ना चाहेंगे। तो अपने हाथों की लकीरों पर विश्वास करने की बजाय अपने हाथों की मेहनत पर विश्वास करना सीखिए। जिस दिन आपने ये कर दिया, आप किसी भी जंग को, किसी भी गोल को, आप किसी भी मुकाम को हासिल कर सकते हो। एक कामयाबी के सफर पर जाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि आपका मेंटली स्ट्रांग होना और उस तक पहुंचने के लिए आपका इमेजिनेशन उतना ही अच्छा होना, आप उसके अकॉर्डिंग अपने काम को करें और उस मुकाम को हासिल कर सकते हो। इसके अलावा अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हम मिलते हैं रोजालिन होता से, जिन्होंने वेस्ट बंगाल में, अभी जिन छात्रों की हम बात कर रहे थे वो PhD Entrance Rajasthan की बात कर रहे थे, एग्रोनॉमी और सॉइल साइंस की, लेकिन अब यहां पर हम बात कर रहे हैं वेस्ट बंगाल के अंदर विश्व भारती जो all India PET entrance exam होता है उसमें रोजालिन ने आपका फर्स्ट रैंक हासिल किया है, जो कि अगेन काबिले तारीफ है। इनकी मेहनत है कि इसकी बदौलत ये इस रैंक को हासिल कर पाए। देखो दोस्तों, इनकी मेहनत की वजह है कि आज ये लोग अपने आप को इस मुकाम पर पहुंचा पाए हैं, अपने गोल में कामयाब हो पाए हैं। जहां पर ये चाहते थे अपनी स्टडी करना वहां पर पहुंच पाए हैं, लेकिन उसमें इनका अपना सहयोग बहुत बड़ा है। किसी दूसरे का होने से पहले अपना खुद का साथ देना सीखो। दूसरी बात होती है कि आपके लिए एक मेंटर अच्छा होना बहुत जरूरी होता है, आपके लिए guidance अच्छी होना बहुत जरूरी होता है। और उसमें अगर आप चाहते हो कि आने वाले समय में हम आपका साथ बने, यानी कि Agrimentors अगर आपके साथ रहे तो आने वाले जो भी आपके एग्जाम हैं, चाहे एएफओ की बात करते हैं, सीसीआई की बात करते हैं, नाबार्ड की बात करते हैं, या फिर हम बात करते हैं आईसीआर जेआरएफ, आईसीआर एसआरएफ, या आपके PhD Entrance Exam agronomy soil science, या आपका नेट क्वालिफाइंग एग्जाम, तो इन सभी एग्जाम के लिए आप जुड़ सकते हैं Agrimentors के साथ। और हम इन बैचेस में आपको बेसिक से लेके एडवांस तक हर पार्ट को कवर करते हैं और आपका साथ देते हैं, ताकि आप कहीं भी अगर डगमगाते हैं तो हम आपको गाइड कर पाएं कि कहां पर आप लोग लैग कर रहे हैं और किस प्रकार से उसको इंप्रूव कर सकते हैं। ये सभी फैकल्टीज जो हमारे साथ हैं ये सभी बेहतरीन हैं और अपने आप में बाकमाल हैं, क्योंकि इन्होंने मेहनत करके उन मुकाम को हासिल किया हुआ है जहां तक ये पहुंचाना चाहते हैं आप लोगों को भी। अब आपकी कोशिश है, आपका Hard Work है कि आप उसको अचीव कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, लेकिन एक चीज जरूरी होती है वो ये कि इस मेहनत के अंदर आपका साथ कौन दे रहा है, क्योंकि साथी जो है वो अगर नाव मझधार में हमें बीच में छोड़कर चला जाए तो हम शायद ही कहीं ना कहीं उस मुकाम को हासिल कर पाए, क्योंकि एक साथी बहुत जरूरी होता है और वो साथी आप हमें बना सकते हैं उस मुकाम तक पहुंचने के लिए। और ये आज तक इतना ही था और इन बच्चों की मेहनत है, इन लोगों का Hard Work है कि इसकी वजह से इन्होंने इस मुकाम को हासिल किया। अगेन इनको और इनके पेरेंट्स को, इनके घर वालों को, सबको बधाई कि ये बधाई के पात्र हैं, इन्होंने मेहनत की है और इस मुकाम को इन्होंने हासिल किया है। और आप सब लोगों को भी आने वाले टाइम के लिए बेस्ट विशेस कि तुम भी इनके जैसे ही अपने गोल में, अपने टारगेट में मेहनत करके आगे बढ़ो और उस मुकाम को हासिल कर पाओ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।